नमस्ते दोस्तों वनसबाई देसी किच्चन में आपका हर्दिक स्वागत है आज हम बनाने वाले हैं बहुती टेस्टी दाल पालक ये बहुत बढ़िया खाना होता है जो डाइट करते हैं उनके लिए तो बहुती बढ़िया है बाकि हम देसी लोग तो डेली खाने में यही खाना खाते हैं बहुती बढ़िया और बहुती टेस्टी होते हैं तभी तो इतने मस्त और तंद्रुस्त हरवक्त रहते हैं यह दाल ले रहे हम, बहुत कब डाल लेनी हैं, आज पालक और पीले मूंकी दाल साथ में बनाएगें, एकदम सुकी और बहुत अच्छी होती है, इसे अब अच्छे से हम ढोके बिखा देगे, पालक लेनी हैं हमें पहले, इसे अच्छे से धो लेना है, फिर इसका पूरा पानी निकाल के, फिर हम इसे कट करेगे, क्योंकि आप पहले ही कट करके फिर धोलोगे, तो इसका पूरा टेस्ट है, पूरा जो विटामिन है, वो पूरा निकल जाएगा, तो कभी भी पहले पालक हमें दोनी है और उसके बाद ही हमें कट करनी है लेसन और हारी में चली है इसे हम दरदरा सा कूट लेगे हैं कड़ाय अच्छे से गरम हो गई है अब इसमें हम डालेगे तेल सबसे पहले डाले के प्याज बहुत जादा प्याज को लालनी करना है साथ ही हम डालेगे हरी में और लस्तन का दरदरा सा पेस्ट अब डालेगे तमाटर अब डालेगे तमाटर अब अब डाले अब डालेगे इसमें मचाले सबसे पहले डालेगे नमस, थोड़ी सी हल्दी पाउडर, थोड़ा धनिया पाउडर, लालविक्ष नहीं डाल दे हैं क्योंकि हमने हर्विक्ष डाल लिये, साथ ही हम डालेगे, पता हुआ पालक जो हमने बहुत जादा बारिक नहीं काटा है, थोड़ा मोटा मोटा से होता है, बिस एच्छे से पुरा मिक्स कर लेगे, पानी का हम बिल्कुल भी यूज नहीं कर रहे हैं, तो जो पालक का पानी निकलेगा, उसी में डाल पक जाएगी और पालक भी पक जाएगा, कि अब सब्जी पानी वाली नहीं होरी है, पूरा शुखा ड्राइ ओगना और दाल दे आमें बहुत ज्यादान है, कि पूरा दाल का ही स्वादा आए, थोड़ी से दाल डालनी है का कि पालक में हलकी से छो मिली भी रह, इसरे प्लेन पालक निकूँ, चोथाई दालू अब इसे डखकन लगाते दस मिनिट के लिए हम छोड़ते गए दस मिनिट में सब्जी बनके एकदम रेडी हो जाएगी दस मिनिट हमारे पूरे हो गए है जो हमने सब्जी को ढखके रखा था यह देखिए वाब भीवा और एकदम बढ़िया दस मिनिट तक आपको इसे देखने की जरूत नहीं है कि यह जल जाएगी कुछ हो जाएगा कुछ भी आपको देखने की जरूत नहीं बस आप धक्तन डगा लो और अपने काम में लग जाओ दस मिनिट में आपकी पालक दाल बनके एकदम रेडी हो जाएगी एकदम बढ़िया तरीके से रेडी हो गई है अभी से हम बंद करतेगी ग्यास को थैंक यू फो वाचिंग इस वीडियो प्लीज लाइक और सब्सक्राइब